पतलब का रिष्टा एक गाओं में एक बड़ा साहोकार हता था साहोकार बहुत पैसे वोला था असपास के कई गाओं में उसका बड़ा नाम था लेकिन इस साहोकार को अपने पैसे का अपने रोग्वी का और अपने नाम का बड़ा ही घमन था वो अपने नाम को बनाय रखने के लिए बहुत ज़्यादा सोचता था और बिना किसी के भावनाओं की कदर की वो सब करता था जो उसे अच्छा लगता था कि करना चाहिए साहुकार को कई सालों बाद एक संतान पराप्ते हुई थी साहुकार ने अपने इस खुशी को मलाने के लिए अपने घर पर एक बहुत बड़ा कारिकरम रखा जिसमें उसने आसपास के काओं के सभी स्रीमंत लोगों को और सिर्फ ऐसे रिस्तेदारों को जो पैसे वाले थे ब को कर्ः तक इस कारिकरम में केलिए नहीं बुलाया साहुकार ने जिस कारिकरम का आजयंट केया था वह इतना भभ्य था और इसके अलावा उसमें इतने प्षिद और स्रीमंत लोग आने वाले थे कि इस कारिकरम की चप्छाय हर गाउँ में होने लगी यह खबर वों साहुक बहन में सोचा कि भाई गलती से उसे इस बारे में बताना भूल गया होगा और अपने को भला कोई न्युता देता है। ऐसे कपड़े में जाने की सोचती भी नहीं लेकिन मैं तो अपने घर अपने मैके जा रहे हूँ वहाँ मुझे ये सब सोचने की जुरत नहीं है। उसने देखा कि उसका भाई महमान के तरब और आए सबी धन धन और नामी लोगों का स्वागत करने में बेस्ट है। बहन जैसे ही अपने भाई की तरफ उससे मिलने के लिए बड़ी उसके भाई की नदरे उस पर पड़ गई और अपनी बहन को ऐसे महले पुराने कपड़ों में देखकर भाई ने उससे मिलना तो दूर भलकि तुरण बहना बना कर वहाँ से निकल गया। बहन ने सोचा इतने लोगों में बेचारा अकिला भाई क्या क्या करे है जरू उससे कुछ काम यादा आया होगा इसलिए वो हाँ से चला गया होगा। बहन बात मैं अपनी भाई से मिलने गई भाई ने उसका स्वागत किया और उसे खाना खाने के लिए आगरा किया बहन ने सोचा ठीक है पहले खाना खा लेते हो फिर बात मैं आराम से भाई से मिल दूँगी। यह सावकार से देखा नहीं गया, उसने अपनी बहनों को अपने पास बुलाया, और बुरा बुरा सुनाया, और वहां से जाने के लिए बुला, बहन ने अपने सपने में भी नहीं सुचा होगा, कि उसके साथ कभी ऐसा बिवार भी हो सकता है, और वहां भी उसके खुद के मा अपमार होने के बाद, बहन तुरन अपने इस सस्राल जाने के लिए चल पड़ी, बहन इस बात को पचा ही नहीं पार ही थी, कि उसके अपने भाई ने उसके साथ इतना भुरा भिरहर किया, उसकी आखों में आसो नहीं थम रहे थे, रेस्टर में उसे अपनी भाई दोस्त मिल साथ हुई, सारी घटना उसे बता दी, उसकी दोस्त एक सवादा महला थी, और काफी प्रेटिकल सोतने वाली थी, उसने कहा, अगर तुम मेरी बात मानो, तो एक दिन तुम्हारा भाई, कुछ तुम्हें अपने इहां बुलाएगा और तुमसे माफी मागेगा, बहन ने उस से कहा कि मैं तुम्हारी हर बात पालोगी, बता मुझे क्या करना होगा, दोस्त ने कहा कि अगर तुम इस अपमान को, इस दुख को एक दिसात दे दो, और कोई ग्रव ध्योग सुरू कर दो, उसमें इतने महनत करो, कि उस काम में तुमसे अच्छा कोई भी नहो, भेन को, अ इतने ही देखते, उसका ग्रहत जोग चल पड़ा, कुछ ही सालों है, आस-पास के पचास काम उसका नाम और उत्वा का भी बढ़ गया, और वहाँ अब पैसो के मामले में, अपने भाई से भी ज़्यादा बड़ी बन गई, भाई को भी जो यह पता चला कि उसकी वहें इतन किया, उसके पसंद खाला घिलाया, भाई का ऐसा ब्यहाद देखकर भाई को अपनी पिछली गल्ती का एसास हुआ, इसलिए उसने अपने भाई को अपने घर होने वाले पूजा के लिए अमंतित किया, कुछ ही जिनु बाद भाई अपने भाई के यहां, उस पूजा के और उससे भी ज़्यादा किमती गैने दागिने पहने रखे थे, भाई का ऐसा ठाट बाट देकर सिर्व भाई नहीं बलकि उसका फुरा गाउप दंगरा गया, भाई दरब आया और भाई की गाले का दरवाजा खुलकर उसे बाहर आने के लिए कहा, और बड़े प्यार से उ साथ करने के लिए बुलाया, भाई को इस बार बार पकवान पर उसे गये थे, चादी की धाली में उसे खाना दिया गया था, वह साथ में एक सोनी के चमज भी रखी गयी थी, उसके बैठने के लिए बेश की मती पाड रखा गया था, भाई को यह सब देकर उसके वह पुरा भाई काने दिन याद आए, जब भाई ने उसे बिना खाना खिलाए ही बुला भुला कवकर वापस लोटा दिया था, भाई को इस खाना खाने के लिए तो नहीं बठी लेकिन उसने अपने सारे किम्दी दाग दागिने और जिवह उतार कर उस ठाली में रखने सामने रख द भाई का ऐसा भिवार देकर सभी हैरन थे, किसी को नहीं समझा रहा था कि भाई ऐसा क्यों कर रही है, आकिर वह क्यों उन जिवरों को खाना खिला रही है, जब सभी ने उससे पूचा कि वह क्यों ऐसा कर रही है, तब भाई ने सब के सामने बताया कि आज जो उसका इतना मा अगर कुछ बदला है तो वह मेरा परिस्ति है मेरे कप्ड़ों गैने हैं भाई ने अपनी गलती का एहसास होने पर इस बार अपनी बहन के प्रेट पकार कर माफिमागी बहन को पहले भी अपने भाई से निश्वात प्रोण करते थी उसने अपने भाई को माप कर दिया और उस से गले से लगा लिया दोस्तों पैसे सिर्फ हमारे जीवन को सरग बनाने के लिए हैं जबकि रिष्टे जीवन में मिले किसी वर्दान की तरह है अगर उन्हें सचे मन से और निस्वार्त भाव से निभाए जाए पैसे खर्च हो जाए तो आप बाद में भी कमा सकते हैं आगे के स्टोरी सुनने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें शेयर करें धन्यवाद